क्या आप बवासीर यानी पाइल से परेशान हैं? चाहे सूखी या खूनी बवासीर या फिस्टुला फिश्योर, हर तरह की बवासीर का शर्त या कामयाब इलाज मौजूद है। Customer care seven two zero seven four three zero zero five eight.
Sach news के khabarnama में आप सबका इस्तकबाल है। आज की सबसे बड़ी खबर राजस्थान से आ रही है, जहां पर एसीबी ने ईडी के अफसर को ही कर लिया है अरेस्ट। 15 लाख घूसखोरी का मामला सामने आया है। राजस्थान एसीबी ने ईडी के अधिकारी को हिरासत में ले लिया। जांच एजेंसी के अधिकारी पर इल्जाम है कि उन्होंने बिचौलिए के जरिए 15 लाख रुपए की रिश्वत मांगी है। राजस्थान में बीते दिनों एनडी ने कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के ठिकानों पर छापेमारी की थी। इसके अलावा सीएम गहलोत के बेटे वैभव गहलोत के एफईआरए से जुड़े मामले में पूछताछ की है। अब राजस्थान एसीबी ने ईडी के अधिकारी के खिलाफ एक्शन लिया है। जांच एजेंसी के अधिकारी पर इल्जाम आ रहा है कि 15 लाख रुपए की रिश्वत की मांग करी है। सोर्सेज के मुताबिक एसीपी ईडी अधिकारी को आय से अधिक संपत्ति यानी कि अपने पास से ज्यादा पैसों के मामले में ट्रैप किया था, जिसके बाद उससे जुड़ी जगहों पर छापेमारी की गई, फिर अधिकारी को हिरासत में लिया गया। बताया जा रहा है इस मामले में जल्द ही एसीबी आधिकारिक घोषणा यानी अनाउंसमेंट कर सकते हैं। नवल किशोर मीन प्रवर्तन निदेशालय में काम कर रहे थे। नवल किशोर पर इल्जाम है कि चिटफंड से जुड़े एक मामले को बंद करने और कुर्क नहीं करने और गिरफ्तारी से बचाने के लिए वो 15 लाख रुपए की रिश्वत की मांग की थी। वहीं और एक हैरत अंगेज मामला दिल्ली से आ रहा है, जहां पर नकली पुलिस, सीबीआई और कस्टम ऑफिसर के सामने पेशी हुई है। 17 दिन लड़की को रखा है डिजिटल अरेस्ट में और 2.5 लाख रुपए का चूना भी लगाया है। दिल्ली एनसीआर से साइबर ठगी का नया मामला सामने आ रहा है, जहां एक छात्रा यानी स्टूडेंट को बड़े ही अनोखे तरीके से ठगा गया है। इसमें छात्रा को 17 दिन तक डिजिटल अरेस्ट किया गया था। इस दौरान उसे काफी डराया, धमकाया और 2.5 लाख रुपए तक ट्रांसफर करा लिए। इस दौरान फर्जी पुलिस, पुलिस स्टेशन और सीबीआई ऑफिसर भी नजर आए हैं। आइए पूरा मामला आपको ठीक से बताते हैं। तकनीक दुनिया बहुत तेजी से करवट बदल रही है और इसी करवट का दूसरा पहलू है साइबर ठग। दरअसल लेटेस्ट मामला दिल्ली एनसीआर फरीदाबाद से सामने आया है, जहां पर साइबर ठग ने स्टूडेंट को 17 दिन तक घर के अंदर बंद रहने को मजबूर करा, डिजिटल अरेस्ट का नाम दिया है इसको। लड़की का नाम अनन्या मांगला है। उसने बताया कि 12 अक्टूबर को उसके पास एक कॉल आया, जिसमें कॉलर ने खुद को लखनऊ कस्टम विभाग का ऑफिसर बताया। फिर उसने कहा कि एक पार्सल कंबोडिया भेजा जा रहा है, जिसमें काफ़ी तादाद में पासपोर्ट और बाकी कार्ड्स हैं। ये पार्सल आपके आधार नंबर से लिंक है, इसके लिए आपको आज ही एफआईआर करवानी पड़ेगी, वरना आपको लखनऊ कोर्ट में पेश होना पड़ेगा। अपने झूठ को कायम रखने के लिए अनन्या को स्काइप वीडियो कॉलिंग पर आने को कहा गया। इसके बाद अनन्या को बताया गया कि उनकी बात पुलिस अधिकारियों से कराई जा रही है। इसके बाद अनन्या को स्काइप पर पुलिस थाने का बैकग्राउंड भी दिखाई देने लगा और उसमें पुलिस की वर्दी पहने लोग भी दिखाई दे रहे थे। पुलिस अधिकारी ने अनन्या से कहा कि आपका आधार कार्ड चेक कर रहे हैं। फिर कुछ देर बाद बताया गया कि अनन्या के खिलाफ पहले ही एक लड़के ने एफआईआर दर्ज करा दी है। स्कैमर्स ने अनन्या को डराने के लिए कहा कि आपका कनेक्शन एक बैंक अधिकारी के साथ है, उस व्यक्ति के खिलाफ पहले से ही हम मून ट्रैफिकिंग जैसे गंभीर मामले दर्ज हैं। पुलिसकर्मियों ने अनन्या को डराते हुए ये भी कहा कि कुछ ऐसी शिकायतें हैं जिसमें लोगों ने कहा है कि उन्होंने अपने बच्चों को विदेश भेजने के लिए पैसे दिए और उसमें तीन करोड़ अस्सी लाख रुपए का भुगतान होने की शिकायत भी है। और इसके बाद मदद करने के बदले पुलिस ने पंद्रह लाख रुपए अनन्या से मांगे। इसके बाद पुलिस ने अनन्या से कहा कि आपकी मदद करना चाहते हैं और हम संभव मदद भी करेंगे। फिर उन्होंने कहा कि सीबीआई अधिकारी भी हमारी बिल्डिंग में बैठते हैं, हम उनसे आपकी बात कराते हैं, जिस पर सीबीआई अधिकारी ने अन्य से कहा कि जितने कीमत के आपके खिलाफ चार्ज हैं उसका पाँच परसेंट यानी पंद्रह लाख रुपए आपको अभी देना होगा। साथ में ये भी बताया गया कि सीबीआई अधिकारी ने कि अगर रकम नहीं दी तो अनन्या को अरेस्ट करना पड़ेगा। इस मूल्य का भुगतान में अनन्या ने अपनी हामी नहीं भरी तो उन्होंने कहा कि हम आपकी मदद कर रहे हैं और आपको अरेस्ट बनाकर हम डिजिटल अरेस्ट कर रहे हैं। इस दौरान आपको अपना स्काइप बंद नहीं करना होगा, हम आपकी आवाज़ सुनते रहेंगे। इसको डिजिटल अरेस्ट बताया गया। उसके बाद जब स्कैमर्स अनन्या पर लगातार अपना दबाव बनाते रहे, फिर अपने पिता और अपने दोस्तों को इंतज़ाम करने को भी कहा गया, लेकिन कई दिनों के कोशिश के बाद जब आरोपी और पैसे लेने में नाकाम रहे तो उन्होंने अनन्या से कहा कि हम आपका डिजिटल अरेस्ट ख़त्म कर रहे हैं, आप अपना स्काइप अकाउंट अब लॉग आउट कर सकते हैं। और इसी तरह से नकली पुलिस, सीबीआई और कस्टम ऑफिसर के सामने सत्रह दिन तक लड़की को डिजिटल अरेस्ट रखा गया और उसके ढाई लाख रुपए का नुकसान भी हो गया। वहीं बात अगर अब दिल्ली की करें तो पराली में आग लगने के हादसों के बीच दिल्ली एनसीआर में आबो हवा और जहरीली होगी। दिल्ली के लिए ये बहुत ज़्यादा दुख की खबर है क्योंकि कई इलाकों में हवा का रुख बहुत तेज़ी से बदल रहा है। 400 से ज़्यादा ऐसे केसेस सामने आ चुके हैं जहां पर जहरीली हवाओं के किस्से सामने आ रहे हैं। पेशेवरों का कहना है कि इसमें बच्चों और बुजुर्गों को अस्थमा और फेफड़ों की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा बढ़ सकती है। राजधानी में आज सुबह से धुंध रही है और मौसम भी ठंडा है। बताया जा रहा है कि 16.3 डिग्री के टेम्परेचर पर आनंद विहार, बवाना, मुंडका और पंजाबी बाग में जहरीली हवाओं के फैलने की काफ़ी ज़्यादा आसार बताए जा रहे हैं। ऐसे में पराली में आग लगने के हादसों और मौसम को देखते हुए साइंटिस्ट का और वेदर फॉरकास्ट वालों का कहना है कि अगले दो हफ्तों में दिल्ली एनसीआर में जहरीली हवा की वार्निंग लॉन्च कर दी गई है। वहीं बात अगर आप करें असेंबली इलेक्शंस की तो वोटर्स को लुभाने के लिए नकदी बांटी जा रही है। सीएम बघेल बोले हैं कि सीआरपीएफ वाहनों को भी जांच के लिए भेजना चाहिए। विधानसभा चुनाव 2023 की ये खबर सामने आ रही है, जहां पर मिजोरम चुनाव के लिए भाजपा भी खूब ताकत लगा रही है। नागालैंड सरकार के मंत्री तेमजेन इमना अलोंग ने बताया है कि चुनाव को लेकर कई पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सकता। चुनाव प्रचार के हमारे केंद्र मंत्री किरेन रिजिजू कर रहे हैं। साथ ही नागालैंड के डिप्टी सीएम यानथुंगो पटेन और राष्ट्रीय सचिव ऋतुराज सिन्हा भी मिजोरम में काम कर रहे हैं।
कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने थर्सडे को भाजपा और आरएसएस पर इल्ज़ाम लगाया कि ये मिजोरम में आदिवासियों की ज़मीन छीनना चाहते हैं। खड़गे ने पार्टियों एमएनएफ और जेडपीएम पर भाजपा के एजेंट पार्टी होने का इल्ज़ाम भी लगाया है। खड़गे ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में लिखा है कि पूर्व पीएम राजीव गांधी साल 1986 में एक शांति समझौते के ज़रिए राज्य में शांति लेकर आए और उन्नीस सौ सत्तासी में मिजोरम को राज्य का दर्जा दिया। कांग्रेस पार्टी हमेशा राज्य के विकास के लिए खड़ी रही है। उन्होंने लिखा कि भाजपा आरएसएस विविधता के खिलाफ है और ये आदिवासियों की कीमती ज़मीन और जंगलों को छीनना चाहती है ताकि अपने पूंजीपतियों को फ़ायदा पहुंचा सके। बाकी की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Sach News.
आवाम की बेहतर सेहत के लिए यूनानी, आयुर्वेदिक, होम्योपैथी दवाओं से तजुर्बेकार डॉक्टर्स की निगरानी में तमाम अमराज का इलाज किया जाता है, जैसे कि weight loss, tummy fat, hair loss, joint pain, kidney stone, gall bladder stone, बवासीर, सोरियासिस, मर्दाना ताकत जैसे कई और दिगर अमराज का कामयाब शुदा किफायती इलाज किया जाता है। हिजामा फिजिकल थेरेपी, फीट थेरेपी, अपनी बीमारियों से छुटकारा पाइए। More living herbal wellness centre आइए। हमारा पता Toli Chowki, Aditya Nagar colony, Hyderabad. Customer care seven two zero seven four three double zero five eight.